हे गाइस तो स्वागत है आपका हमारे चैनल RealTalk Clips में और हम आ गए हैं फिर से बकचोदी करने एक और बकचोद टॉपिक पे।
क्या हाल है?
तो
कुछ आज का जो टॉपिक है कुछ मतलब बढ़िया है ट्रेंडिंग भी है और उससे बात करने में मजा भी आएगा।
हाँ। वो तो पता तब चलेगा जब ये Video जाएगी टाइम पे अगर जाएगी तो ही
इसको डालना पड़ेगा भैया मैं कल या परसों डालना पड़ेगा।
ठीक? हाँ भाई।
तो गाइस टॉपिक ये है कि जो अभी हम सब ने फ़ोटोज़ देखी lalit modi और sushmita sen की तो सुनने में आया कि वो लोग डेट कर रहे हैं और बहुत लोग इसको sushmita sen को गोल्ड डिगर बता रहे हैं और तरह तरह के मीम्स बन रहे हैं lalit modi को लेकर। तो अब हम जानना चाहेंगे हमारे पीयूष जी से कि आपका क्या कहना है इस मुद्दे पर।
जी। जी मेरा एक कहना है जो लोग कह रहे हैं वो मतलब एक तरीके से साफ है इसमें डिबेट करने की जरूरत ही नहीं है।
हम्म क्या साफ?
ये ये साफ है कि हाँ ये गोल्ड डिगर पना ही है और ऑब्वियसली lalit modi जी के पास इतना पैसा है और इतनी दौलत है शोहरत है यार मुझे ना अच्छा नहीं लग रहा सुष्मिता जी को उनके साथ देख के।
लेकिन है नहीं लग रहा।
मतलब एक तरीके से मैंने मूवी देखी है मैं हूं ना और बीवी नंबर वन तो मतलब काइंड ऑफ एक सॉफ्ट कॉर्नर है कि भाई ब्यूटीफुल तो है वो। हाँ तो मुझे अच्छा ही लग रहा है यार देख के मतलब एक सॉफ्ट कॉर्नर है मतलब ये कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग मतलब मेरे लिए एक टाइम पे थी वो क्रश की हाँ भाई ये तो बहुत बढ़िया है यार।
सबका ही थी वैसे वो मेरे।
जब वो साड़ी पहन के आई थी तुमसे मिल के दिल का है जो हाल क्या कहे।
ओहो ओहो क्या नजारे थे वो। धुमदारा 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 धुमदारा।
कुछ था।
हाँ ये तो है, है सुंदर है she is very beautiful.
हाँ।
और मुझे लगता है जिसको वो पहले डेट कर रही थी वो लड़का बहुत मतलब था बढ़िया।
वो उससे छोटा था काफी बी, बीस साल छोटा था मेरे शायद।
हाँ छोटा भी था और ऐसा दिखा रखा था सो, सोशल मीडिया पे कि यूं ही है बस जो है।
अच्छा जी तुम फॉलो करते हो उसे इंस्टाग्राम पे?
हाँ वो बहुत नहीं बट
मैंने
भाई मैंने पोस्ट भी थे उसके मैंने देखा था फेसबुक पेज में जो पेजेस नहीं होते जो
बॉयफ्रेंड को देखा हुआ है बट वो सही था।
मैंने उसको ना अभी रिसेंटली देखा है उसकी प्रोफाइल को, तो उससे ये समझ नहीं आया कि वो प्यार में थे नहीं थे।
डालते हैं पोस्ट। मैंने उस मैंने देखा हुआ है उसका पहला बॉयफ्रेंड वो भाई अलग लेवल स्मार्ट था इसके कंपैरिजन में जो अब हो रहा है। तो साफ साफ पता चल रहा है कि सीन है तो है क्या, पैसों का सीन है सारा।
तो आप
आपको क्या लगता है
भाई जो मेरे अंदर का दिल है, अगर इस मुद्दे के बाद सीरियसली बात करनी है इस मुद्दे पे, तो जो अंदर का है वो तो ये कहता है कि हाँ भाई यार है, मतलब bottom bottom line is money, कि हाँ पैसों को देखकर थोड़ा हुआ है,
हाँ नहीं सीरियसली करनी। प्यार है। अच्छा। गोल्ड डिगर पना ही है ये।
है हाँ हाँ।
तो अंदर की क्या है तो बाहर की बात हो गई अंदर की बताओ।
अंदर की क्या कि मैं हूं उसकी जगह?
<laughs>
मेरी ये अंदर की बात है, ये जो ट्रुथ है। और जो हल्का हल्का ये भी लग रहा है, लगता है कि यार जेन्युइनली हाँ वो प्यार में है।
कि जेन्युइन होगा।
और क्योंकि हर इंसान को भाई प्यार हो जाता है, जैसे आपको भी हुआ है, आपको भी हुआ है, मुझे भी हुआ है।
ये जो आपने कवर करा है ना लास्ट में अपने आप को भी मेंशन करके।
हमारी तो मत बोल तू।
ठीक है तो वही हो सकता है कि उसको भी हो गया हो प्यार प्यार।
तो वैसे मेरे मेरे को एक बात बताओ, ये गोल्ड डिगर पना जो है, ये सिर्फ़ लड़कियाँ ही करती हैं या लड़के भी करते हैं?
लड़के भी करते हैं भाई।
लड़के भी करते हैं पर लड़कियों की तादाद ज़्यादा है करने वाली।
लड़के करते हैं क्या नहीं करते? भाई वो पता है क्या है, वो ना
मतलब जहाँ पे लड़कियों का रेशियो मतलब अगर मैं हंड्रेड वन is two hundred के लेके चलूँ तो लड़कियाँ होंगी सेवेंटी परसेंट लड़के होंगे थर्टी परसेंट।
मेरे को लगता है इक्वल है।
इक्वल
ये स्टीरियोटाइपिंग है, इसलिए लड़कियों को ज़्यादा लगता है कि गर्ल्स स्टीरियो मतलब गर्ल्स गोल्ड डिगर होती है।
नहीं बट एक ये भी होता है ना कि तुम जिस जिस सर्कल में रह रहे हो
ये स्टीरियोटाइपिंग की वजह से ज़्यादा नोन फैक्ट बना हुआ है जो कि ट्रू नहीं है।
भाई मेरे को ऐसा लगता है कि ये इस वजह से है क्योंकि जब शादी हो जाती है तो लड़की लड़के के घर आती है तो वो मनी मैटर उनको ज़्यादा करता है।
उस वे में तो उस वे में लड़कियाँ ज़्यादा सोचती है रादर लड़के से क्योंकि उन्हें उससे बनाना है।
वहाँ पे ज़्यादा सोचती है कि पैसे वाला लड़का हो, अच्छा घर बार हो, ये हो, तो मतलब ये इसलिए भी ज़्यादा रेशियो है।
ज़्यादा हो गया है।
हाँ।
तो रेशियो एक तरीके से देखा जाए तो सेवेंटी थर्टी तो है क्योंकि जिस हिसाब से हम भी एक सर्कल में रह रहे हैं तो हमने भी देखा होगा कि ज़्यादातर जो अमाउंट है पैसों की तरफ़ इंक्लाइंड वो लड़कियों का ही है।
नहीं, ज़्यादा कहा जाता है भाई। हाँ चल इक्वल नहीं कह सकते, चल सिक्सटी फोर्टी सेवेंटी थर्टी हो सकता है।
मतलब ये तो है, देखो मार्केट में पैसा बहुत बड़ी चीज़ है और हर चीज़ की कीमत है, हर इंसान हर इंसान बिका हुआ है दुनिया में। आप किसी को भी ले लो यार, सबको पैसा पैसा आप फेंको, तमाशा देखो। शादी ब्याह में आप बॉलीवुड सेलेब्स को बुला लो, आप तगड़े से तगड़ी शकीरा को बुला लो, हर किसी का एक दाम है और वो ज़िंदगी भर के लिए मिल जाए तो क्या दिक्कत है यार।
सही। हाँ। और क्या सही बात है सही बात है।
उसकी lalit modi की वजह से नेटवर्थ है किसनी कितनी मतलब कुछ देख।
मुझे नहीं पता भाई कुछ
कितना पैसा है उस पर ऐसा क्या मतलब है?
lalit modi की नेटवर्थ तो मुझे भी नहीं पता। नेटवर्थ तो मुझे नहीं पता एग्जैक्ट क्या है।
भाई, लेकिन कितना पैसा खूब होगा, खूब बेशुमार होगा, बेशुमार।
पर पैसा है मतलब वो है कि उसके पास पैसा है।
जो साड़ा आईपीएल का चेयरमैन हाँ। मैंने वो मीम देखा था आईपीएल जब 2005 में जब भी आया था, कुछ 40 करोड़ का था बजट, उसके बाद
भाई असली जो आईपीएल स्टार्ट किया वो उसी ने तो स्टार्ट किया है वही चेयरमैन
47,000 करोड़ का हो गया फिर बाद में।
तो पर उसको उसका कुछ पता नहीं मिला नहीं मिला, पर पैसा तो होगा ही यार उस पे।
हो सकता है उसके साथ भी कोई फ्रॉड हो गया हो और फिर उसने अब कर दिया हो।
वो मुद्दे की बात है, पैसा बहुत बड़ी चीज़ है।
हाँ ये तो
पैसे की ताकत, आपने अपनी लाइफ में कभी पैसे की ताकत देखी है कि मतलब हाँ भाई, जब आपको दिमाग में रियलाइज हो गया हो कि हाँ है क्या क्या किसने क्या चीज ने दिमाग खोल
तुझे क्या लगता है कि गोल्ड डिगर है? हाँ देखिए, अभी देखिए एक महीने पहले दुबई में,
दुबई ने बता दिया कि हर चीज़ बिकाऊ है।
दिया आपका?
दुबई में वही देखा भाई जो पेड हिसाब चल रहा है वहाँ पे।
पेड़ हिसाब अलग है बट ये भी है कि दुबई में मतलब तुम्हारे पास पैसा कितना भी हो ऐसा लगता है कम है।
इतनी इतनी चीजें हैं वहां करने को, ये चीज भी है। बट हाँ अगर तुम्हारे पास पैसा है तो भाई फुल ऑन तुम्हारे मजे ही मजे हैं, कहीं भी चले जाओ।
ये तो बता तुझे क्या लगता है, सो गोल्ड डिगर है या नहीं है?
भाई गोल्ड डिगर पना ही है और क्या है ये,
ये कोई अगर तुम ये कह रहे हो गोल्ड डिगर पर रहने तो, तो तुम अंधे हो, अपना चूतिया बना रहे हो किसी और का।
मतलब चाहे तुम कितना ही कह लो कि गोल्ड डिगर नहीं है, सच्चा प्यार है, पर है तो वही यार। सच्चा प्यार तो पहले वाले से भी था।
यार पचास पचास साल की उम्र में सच्चा प्यार कैसे हो सकता है
हो सकता है,
हाँ प्यार हो सकता है,
प्यार हो सकता है भाई।
भाई? मुश्किल है, कंडीशन बहुत।
मैं कह रहा हूँ उसकी पॉसिबिलिटी है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी है कि भाई पैसा भी दिख रहा है उसको।
अगर तुम
बट यार देख, अगर हम इस एंगल से सोचें कि मान ले हम पचास साल के हैं, ठीक है, और हम बहुत वेल ऑफ हैं और हमें किसी से जेन्युइन प्यार हो गया और लड़की को भी जेन्युइन प्यार हो गया, तो दुनिया तो उसे गोल्ड डिगर ही समझेगी।
तो मैं भी तो वही चीज़ को लेकर कह रहा हूँ कि वो पॉसिबिलिटी है कि
वैसे
वैसे एक बात, वैसे मैंने ना कल ही कल ही मैंने एक आर्टिकल देखा था फेसबुक पे, विक्रम भट्ट नहीं है वो महेश भट्ट का जो भाई है, उस उसने उसका वो एक्स बॉयफ्रेंड रहा है, तो उसने एक स्टेटमेंट दी थी कि आ, वो आ, sushmita sen सीक्स लव, ऐसा कुछ नहीं कि वो गोल्ड डिगर है।
प्यार भी है। मैं वही तो कह रहा हूँ ब्रो।
और आ, उसने ये भी बताया था कि उसने एक बारी मेरे पास पैसे नहीं थे, I was broke, तो उसने मेरे को भी पैसे दिए थे। ये उसने
sushmita sen ने।
अबे ये तो जो चुट मुट जो बातें होती है उनका हुआ बन जाता है, ये कुछ नहीं है।
अब ये पता नहीं कि, पर ये मैंने लिखा, ये देखा था कि ये आया हुआ था,
हाँ ये ये तो भाई एक इक्का दुक्का बार जब हो जाता है ना उसकी कहानियाँ बन जाती हैं, उस उन बातों में से एक है। अब वो तो भाई डिफेंड करने के लिए उसकी पीआर टीम क्या क्या निकलवा देगी, उसने वहाँ फंड दिया, वहाँ फंड दिया, ये करा वो करा, पीआर
वो भी है। हाँ
बट मेरे को लग रहा है कि अगर खुद पे लेकर देखे और दुनिया की सोच को लेकर देखे तो नब्बे परसेंट लोग हमारे से अग्री करेंगे कि गोल्ड डिगर पना है, पर कुछ ऐसा हो सकता है पॉसिबिलिटी,
भी एक ट्रेडिंग हो जाएगी। बट मैं अगर मैं उसको अगर मैं ये मान रहा हूँ ना कि वो गोल्ड डिगर भी है, जो कि कुछ गलत नहीं है मेरे हिसाब से, मेरा ये भी
तो उसमें कुछ गलत नहीं है।
गलत नहीं है, अपने लिए गोल्ड डिगर है, अपनी मौज मार रही है, हमें क्या फर्क पड़ रहा है उससे।
एक ओपिनियन है। मतलब वो उस उसमें है ना कि भाई अब सेल्फिश होना पड़ता कभी ना कभी अपने लिए, तो हो गई।
और लेकिन भाई पचास साल की उम्र में ना बहुत कंडीशनल लव होता है, ऐसा नहीं मतलब ये वो वाला प्यार बहुत पहले हो जाता है कि कुछ नहीं देखता इंसान, बस इंसान को देखता है कि ये कैसा है। पचास साल की उम्र में तो तुम सौ चीजें देखते हो, गाड़ी है, पैसा है नहीं है, प्यार करेगा नहीं करेगा,
तुमने लाइफस्टाइल, और वो sushmita sen एक्ट्रेस है भाई, वो किसी भी लड़के से थोड़ी ऐसे कर लेगी जो वेल ऑफ भी ना हो, जो उससे ऊपर के लेवल का हो उससे ही करेगी।
लाइफस्टाइल कैसा है। अब हमसे थोड़ी कर लेगी,
<laughs>
क्यों
साले कितने ही तगड़ी बॉडी आ जाए, बारह पैक आ जाए।
करेगी नहीं। <laughs> हमें पता ही है
हाँ ये तो है,
तो बॉटम लाइन ये रही इस podcast की है realtalk
कि गोल्ड डिगर है।
गोल्ड डिगर पना तो लगा ये।
तो ये कुछ हमने रियल बातें करी हैं अभी फ़िलहाल बैठ के।
हाँ गोल्ड डिगर पना तो लगता है, क्यों?
बाकी प्यार हो जो भी हो अच्छा हो यार, बुरा किसी का क्यों हो, क्यों?
हाँ ये तो है।
आगे की ज़िंदगी बढ़िया बीते अपना कंफर्ट में।
कंफर्ट में बीतेगी उसकी तो मखमली।
उसकी तो पहले से ही कंफर्ट है।
हाँ वैसे वो कंफर्ट उसकी पहले से भी थी।
हाँ।
हमारी तरह थोड़ी।
नहीं मतलब हमें पता नहीं होता यार, क्योंकि इतने टाइम से वो किसी ऑन स्क्रीन आई नहीं।
हमारी थोड़ी तरह खाट पे सोएगी।
भाई उसने आर्या फेंक दी और क्या चाहिए?
हाँ आर्या तो बहुत तगड़ी सीरीज़।
तो पह पह और भाई उसके अलावा कितने बिज़नेस होंगे यार क्या?
हाँ ज़रूरी नहीं है सिर्फ़ एक्टिंग करके और भी चीज़ें होंगी।
मतलब ज़रूरी नहीं होता कि जो ग्लैमर वर्ल्ड में दिखता है वही होता है, कई लोग अंदर से भी ब्रोक होते हैं।
हाँ ये बात भी है।
हाँ।
और कई लोग जो
और ज़्यादातर यही होता है कि ब्रोक है ज़्यादातर।
हाँ। मतलब
लेकिन चकाचौंध में लगता है ये तो तकड़ा है।
जो सुशांत सिंह राजपूत के टाइम पे चीज़ें आई थी कि भाई ये बॉलीवुड सेलेब्स भी ड्रग्स में इन्वॉल्व हैं, इन्हें अपना स्टेटस मेंटेन करने के लिए गलत चीज़ों में घुसना पड़ता है, और जो हमने भी रूमर्स सुने हैं कि एक्ट्रेसेस की रेट लिस्ट बनी हुई है। <laughs>
हाँ यार ये तो अलग ही सीन है यार।
तो आ, सब कुछ पॉसिबल है भाई, कुछ नहीं पता कौन क्या दिखा रहा है और अंदर से क्या है।
मुझे लग रहा है इस रेट लिस्ट का अलग से podcast करना पड़ेगा। जनता भी समझ नहीं पा रही क्या रेट लिस्ट की बात करी है अभी।
हाँ मतलब आ, करना पड़ेगा ये एक।
कमेंट कर दो अगर आप चाहते हो इसके ऊपर।
रेट लिस्ट वाला लंबा खिंच सकता है podcast काफ़ी।
<laughs> तो फिलहाल इस podcast को, इस मुद्दे को यहीं ख़त्म करते हैं। और आप लोग भी अपने कमेंट्स दो यार कि मतलब गोल्ड डिगर होना सही है गलत है, आपके क्या विचार विमर्श हैं।
आप लोग हाँ आप लोगों का क्या टेक है इस पे? आपको लगता है है या नहीं असली प्यार है? सब कमेंट।
ख़त्म करते हैं इस podcast को फिर।
हाँ भाई चलो मज़ा आ गया। और आप लोग भाई कमेंट कर दो शेयर कर दो
अपना हाँ।
अपने व्यूज़।
susbscribe कर दो अपने व्यूज़ डालो। अपना विचार रखो बेसिकली ओपन होके जैसे हम लोग रख रहे हैं।
हाँ
और दिल से प्यार दो भाइयों को।
चलो।
चलो जी मिलता है अगले podcast में।
चलो लव you.
बाय।